असलाम हुलीकूम। आज हम लोग इलेस्ट्रीशेल के लिटरर के अनर वॉर्टरर्किश्ट टेक्स्टॉर्फएक्श बनाना सीखेंगे । तो यहाँ मैंने इलेस्ट्रेटर आपिंगा लह बेहिawaल ए और आपने भी Illustrated or Open कर लेना है और Illustrated or Open करने के बाद सबसे पहले तो आपने M प्रेस करना है Rectangle Tool आ जाएगा और इसके बाद आपने Artboard के साइज का एक rectangle बना लेना है rectangle बनाने के बाद जो है आपने जो इसकी Fill है इसको Black Color देना है और जो इसकी Stroke है आपने इसको Off कर लेना है इसको Off करने के बाद आपने Ctrl और 2 प्रेस करना है तो यह Lock हो जाएगा Rectangle ठीक है इसको Lock करने के बाद आपने T प्रेस करना है T से Type 2 लाजाएगा आपके पास आपने इसके नहीं के बाद जो आपका Text होगा और वापने लिखो आपने लेना है और भी आपने इसका Color चेंज करना है White आपने इसका Color रखने और और ennial सच्ट करना है घ्रेस क्ञएं इसको Shift प्रेस करके बढ़र करना है इसी तरह जब आप font change करने तो इसके बाद आपने क्या करना है कि यह जो text है क्या आपने copy लेनी है葉 को लेने के लिए आपने shift और all को hold करके रखना है और आपने इसको नीचे की तरफ drag करना है तो यह copy आजएगी इसके बाद आपने इसको right लेके आना है और इसको पर लाने के बाद आपने लेना है रिंकल टूल अच्छा रिंकल टूल लेने के लिए आपने यहां पर विट टूल बनावा है आपने इसके उपर राइट क्लिक करना है और यह रिंकल टूल है आपने इसके उपर क्लिक करना है अच्छा हो सकते हैं आप , आपके जो टूल में आपके एक जू Labor Day такие अब आपने ओपने क्लिक ना कर ना है और यहां पे लेना यह आपने 0 रखना है और जो intensity है वो आपने 50% पर रखनी है अच्छा इसके बाद आपने आजना है wrinkle options के अंदर और जो horizontal की value है वो आपने 100% दालनी है vertical की value is 0 और इसके बाद इसकी value 1 और जो detail है आपने इसको 3 कर देना है और जिस तरह से मैंने भी इसकी settings रखनी है आपने इस आपने आपस से इसके एक्ल également रायाइंकर करना है और इसके बाद आपने आपने युद्ग करना है और आपने इसके पफिर आपने जिए वापने जाना है उड्बर और देया है इसके अयुछ क् Кли cloves. यो बाद जो क्लिक करना इद है इसके बाद इसका एंगल है वह आम आपने 90 डिग्री में और इसके बादो उन्सका स्लाइडर आपकु बाए इसके गार पर कोपी लेनैं आंक आपके 667 पर अइसके आप से बीक शेय क् show . वो इसलिए से नहीं आया क्योंकि जो हमने color add कर रहा है वो black नहीं था तो मैं इसके डबल क्लिक करूंगा और यह जो black color है वो मैं select कर लूँगा इसी तरह इसी तरह जो भी आपका जो background का color है वो आपने gradient करने दालने तब यह effect आएगा तो इस तरह से आप water reflection text effect बना सकते हैं और I hope कि आपको इस वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको इस वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को like करें और अगर बहुत ज़्यादा पसंद आई है तो इस वीडियो को अपने दूसरे के लिए शेयर करें और जिन लोगों अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो नहीं करा तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लिजिए इंशाला अब आप से मुलकात होगी अगली वीडियो में अल्ला हाफिज